दोस्तों आज हम sit और sight के अंतर को जानेंगे देखिए sit के आगे e जैसे ही लगा इसका accent change हो गया और इसे sight बोला जाने लगा अब accent और pronunciation में क्या difference होता है इस पर हमारी पिछली वीडियों आप देख सकते हैं आएए देखते हैं sit और sight में क्या अंतर है देखिए दोस्तों sit क्या है verb है जबकि sight noun है sit का मतलब है बैठिये, बैठना, बैठ जाना, बैठाना, अंडे सेना, अंडे पर बैठना, कचहरी करना, आसन जमाना, अधिवेशन होना आए इसे इन example से और अच्छे से समझते हैं place sit down for a while, किरपया थोड़ी देर बैठें, दूसरा example देखिए come and sit here beside me, मेरे पास आकर बैठो जबकि sight का मतलब है, स्थान, जगा, निर्मार स्थान, यानि जहां पर निर्मार कारे हो रहा हो कारे अस्थल, जहां पर काम हो रहा हो, क्रिया कलाप हो रहा हो, कारे अस्थल, ठोट हिकाना, घटना अस्थल, मुकाम, बनाना इसे आए इन sentences से और अच्छे से समझते हैं a site has been chosen for the new school नए स्कूल के लिए एक जगा को चुना गया है दूसरा example देखिए the site for the new factory has not been decided at नए कार खाने के लिए जगा अभी तक तै नहीं की गई है तो दोस्तों ये फाख है sit or site में इस तरह के और कोई confusion हो तो comment करके जरूर बताएं फिर उस पर हम next वीडियो बनाते हैं और अभी तक चैनल को subscribe ना किया हो तो चैनल को subscribe जरूर कर लें शुक्रिया दोस्तों